दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपका बिजली का बिल बहुत ज़्यादा हो गया है, आप उसका भुगतान एक बार में नहीं कर सकते हैं या फिर एक बार में नहीं कर पा रहे हैं, तो उसको किस्त में भुगतान कैसे करेंगे, आप उसका पार्ट वाइज पेमेंट ऑनलाइन कैसे कर सकते हैं। अगर आपका बीस हज़ार का पेमेंट है तो आप उसको चाहते हैं कि चार बार में पाँच हज़ार पाँच हज़ार करके पेमेंट करें, तो आप उसको ऑनलाइन कैसे उसको पार्ट वाइज पेमेंट करेंगे, इसी के बारे में हम लोग आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित, आप देख रहे हैं zarooribaatein. चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, किसी भी वजह से अगर आपका बिल बहुत ज़्यादा हो गया है जिससे आप एक बार में पेमेंट नहीं कर पा रहे हैं, और ऐसी स्थिति में अगर आप बिजली ऑफिस में जाके काउंटर पर जमा करना चाहेंगे आप आधा अमाउंट, तो आपको दिक्कत होती है। ऐसे में आपको किसी ऑफिसर से आपको ऑर्डर कराना पड़ता है कि आप Part Payment करना चाहते हैं, और उसके बाद ही आप काउंटर पे Part Payment कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपका लाइन कट गया है, बकाया पे अगर आपका लाइन कट गया है, तो ऐसे में आपको ऑर्डर कराना ही पड़ेगा, क्योंकि आपको रिकनेक्शन चार्ज का ऑर्डर करना पड़ता है, आपको लाइन फिर से चालू करवाना होता है। ऐसे में अगर आप Part Payment करना चाहते हैं तो आपको ऑर्डर करना पड़ेगा, या फिर आप फुल पेमेंट करके आपका लाइन चालू करवा सकते हैं। लेकिन अगर आपका लाइन नहीं कटा है, आपका लाइन चालू है, फिर भी आप अगर Part Payment करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आपको ऑर्डर कराना पड़ता है। लेकिन अगर आप ऑनलाइन पेमेंट करेंगे तो आप इसको पार्ट वाइज पेमेंट कर सकते हैं, क्योंकि आपको फिर कोई रिकनेक्शन नहीं करवाना है, तो आपको कोई ऑर्डर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आप अगर आपका बिल बकाया ज़्यादा है और आपका लाइन कटा हुआ नहीं है, लाइन चालू है, तो ऐसे में आप खुद से अपना बिल Part Payment में कैसे करेंगे, उसको दो पार्ट में या तीन पार्ट में कैसे पेमेंट करेंगे, इसके बारे में हम लोग अभी जान लेते हैं। दोस्तों, अगर आप अपने बिजली बिल का पेमेंट किसी भी ऐप की मदद से करने जाएंगे, जैसे Suvidha App से या फिर गूगल पे से या फिर फ़ोन पे से या फिर पेटीएम से, किसी भी ऐप की मदद से अगर आप अपना बिजली का बिल पेमेंट करने जाएंगे तो वहाँ पे आपको Part Payment का ऑप्शन नहीं मिलता है। वहाँ पे आपका जो भी बिल अमाउंट है वो डायरेक्ट वही अमाउंट आता है और आप उसी को पे कर पाते हैं, उसमें कोई भी आप चेंज नहीं कर पाएंगे। अगर दस हज़ार का बिल है तो आपको दस हज़ार ही एक बार में पेमेंट करने के लिए आता है, जो भी अमाउंट रहेगा वो ऑटोमेटिक आपके बिल से आ जाता है, उसमें आपको कोई भी चेंज करने का ऑप्शन नहीं मिलता है। लेकिन अगर आप कंपनी के ऑफिशियल वेबसाइट से पेमेंट करेंगे, अगर S V P D C L के आप कंज्यूमर हैं तो S V P D C L dot C O dot I N पर जाके अगर पेमेंट करेंगे, या फिर नॉर्थ बिहार के कंज्यूमर हैं तो आप N V P D C L dot C O dot I N पर जाके अगर पेमेंट करेंगे तो वहाँ पे आपको अमाउंट चेंज करने का ऑप्शन मिलता है। अगर आपका दस हज़ार बिल है तो आप वहाँ पे दो हज़ार रुपया भी डाल के पेमेंट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम लोग एक एग्जांपल से देखते हैं कि कैसे आप अपने बिल का Part Payment करेंगे, उसको हम लोग एक एग्जांपल से करके देखते हैं।
दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने कंपनी का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन कर लेना है। अगर आप N V P D C L के हैं तो N V P D C L dot C O dot I N, और अगर S V P D C L के कंज्यूमर हैं तो आपको S V P D C L dot C O dot I N website open कर लेना है। तो मैं अभी S V P D C L का website S V P D C L dot C O dot I N open कर लेता हूँ। आप अगर नॉर्थ के होंगे तो आपको नॉर्थ का वेबसाइट ओपन करना है। दोनों में सेम ही चीज़ है, वेबसाइट भी सेम ही तरह का है, सेम ही काम करना है। अभी हम लोग S V P D C L में करके देख रहे हैं। दोस्तों, ये वेबसाइट हमारा S V P D C L का ओपन हो गया। इसमें आपको एक यहाँ देखिए विद्युत विपत राशि देखने और भुगतान करने हैं तो क्लिक करिए, ये ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पे आपको जाना है।
यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपसे आपका कंज्यूमर आईडी, जिसको हम लोग सी एन नंबर या खाता संख्या बोलते हैं, वो आपको कंज्यूमर आईडी यहाँ पे डालना है। तो चलिए हम लोग अपना खाता संख्या यहाँ पे डाल देते हैं और सबमिट करते हैं। दोस्तों सबमिट करने के बाद से आपको यहाँ पे आपका डिटेल आ जाता है, किस नाम से कनेक्शन है, आपका कंज्यूमर आईडी क्या है, किस महीने तक का बिल बना हुआ है, कितना आपका bill amount है, लास्ट पेमेंट आपने क्या है क्या किया है, वो आपको डिटेल यहाँ पे आने लगता है। और टोटल अमाउंट यहाँ पे दिख रहा है। देखिए हमारे केस में अभी बाईस हज़ार छः सौ इकतीस रुपया जमा करने के लिए आ रहा है। अब हम लोग को बाईस हज़ार टोटल बिल नहीं पेमेंट करना है, हम लोग को कम पेमेंट करना है। मान लीजिए हमको दस हज़ार ही पेमेंट करना है, तो इसको हम लोग जो अमाउंट टोटल अमाउंट में आ रहा है इसको हम लोग चेंज करके सिर्फ दस हज़ार रुपया लिख देंगे और बस प्रोसीड कर जाना है जैसे हम लोग को पेमेंट करना है वैसे। ईमेल आईडी आपको ऑप्शनल है, आप डाल सकते हैं या छोड़ भी सकते हैं। mobile number आपको डालना ज़रूरी है, तो हम लोग mobile number डाल देते हैं। mobile number डाल दीजिए। उसके बाद से आपको देखिए यहाँ तीन ऑप्शन मिल रहा है, bill desk, H D F C P G, pay you. आप कोई भी ऑप्शन एक चूज कर सकते हैं। हम लोग बिल डेस्क चूज करते हैं, फिर से ये पेज रिफ्रेश हो जाएगा। जैसे आप ऑप्शन चूज करिएगा पेज रिफ्रेश हो जाता है। अब आपको कंफर्म पेमेंट पे क्लिक कर देना है। दोस्तों कभी-कभी क्या होता है, कंफर्म पेमेंट करने पे ये प्रोसीड नहीं होता है क्योंकि आपका पॉपअप ब्लॉक किया हुआ रहता है। जैसे यहाँ पे देखिए ये लिख रहा है कि पॉपअप ब्लॉकर को आपको अलाउ कर देना है। तो अगर आपके केस में आप ये वेबसाइट ओपन नहीं हो रहा है, इसके बाद से अगर प्रोसीड नहीं होगा तो आप यहाँ पे देखेंगे इस कॉर्नर पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा पॉपअप ऑन करने का। हमारे केस में देखिए अगर आता है कि नहीं, अभी नीचे आ गया, ये फिर से समरी दिखा रहा है कितना अमाउंट आप पे करने जा रहे हैं। इस कंज्यूमर अकाउंट में mobile number इतना है, दस हज़ार रुपया पे करने जा रहे हैं। पे नाउ पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे एक हमको कंफर्मेशन दे रहा है और popup ensure disable the popup blocker, popup blocker को ब्लॉक करके रखना है। हम लोग अलाउ करते हैं क्योंकि एक नया पॉपअप ओपन होता है, नया पेज ओपन होता है, तो हमारे केस में अलाउ है इसलिए नया टैब ऑटोमेटिक ओपन हो गया। अगर आपके वेबसाइट ब्राउजर में ये अलाउ नहीं किया हुआ रहेगा तो ये नया पेज नहीं ओपन हो पाता है, जिसकी वजह से फिर आप प्रोसीड नहीं कर पाएंगे पेमेंट के लिए। तो अभी हम लोग पेमेंट पेज पे आ गए हैं, अभी वो पूरी तरह से लोड नहीं हो पा रहा है। चलिए देखिए अभी ये लोड हो गया है। अब इसमें बहुत सारे ऑप्शन मिल रहे हैं, आप कोई भी मेथड से आप पेमेंट कर सकते हैं। आप डेबिट कार्ड से पेमेंट करिए, यहाँ पे कार्ड नंबर डाल के, या नेट बैंकिंग से आप यहाँ पे डेबिट कार्ड एटीएम पिन से पेमेंट कर सकते हैं, या इंटरनेट बैंकिंग से ही पेमेंट कर सकते हैं, क्यूआर कोड स्कैन करके भी पेमेंट कर सकते हैं, या यूपीआई आईडी से पेमेंट करते हैं। तो आपको इसके बाद से अपना जो भी मेथड है उसको सेलेक्ट कर लेना है और आगे फर्दर प्रोसीड कर जाना है।
और आप पेमेंट कंप्लीट कर लेंगे। तो दोस्तों इस तरह से आप जो भी अमाउंट अभी पेमेंट करेंगे उतना अमाउंट आपके अगले बिल में घट जाएगा। जैसे हमारे केस में बाईस हज़ार का बिल था और हम लोग अभी दस हज़ार पेमेंट कर रहे हैं, तो अगला बिल जो भी हमारा आएगा बाईस हज़ार में से दस हज़ार घटा के बारह हज़ार हमारा बकाया में आएगा और रेस्ट अमाउंट अगले महीने का जो बिल बनेगा, अगले महीने मान लीजिए दो हज़ार का बिल बनता है तो बारह हज़ार बकाया और दो हज़ार का बिल बनेगा, तो अगले महीने टोटल बिल हमारा चौदह हज़ार रुपया होगा। तो ऐसे में हम लोग अपना बिल अगर बकाया है तो धीरे धीरे उसको पेमेंट करके हर महीने कम कर सकते हैं, इसके पहले कि आपका लाइन कट जाए। और इससे आपको एक ये भी फ़ायदा है कि आपको हर महीने अगर पेमेंट नहीं कर रहे हैं, अगर ऐसे में छोड़ देंगे तो आपको हर महीने पूरे अमाउंट पे ब्याज लगता है। लेकिन अगर आप दस हज़ार पेमेंट कर दिए तो दस हज़ार के बाद जो बचा हुआ अमाउंट है उसी पे आपको इंटरेस्ट लगता है, उसी पे आपको लेट फाइन लगता है। तो आप लेट फाइन भी बचा पाएंगे और धीरे धीरे अपना ड्यूज क्लियर कर सकते हैं।
दोस्तों उम्मीद है आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी और आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। अगर आपके मन में फिर भी कोई सवाल या सुझाव है तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और आपको ये वीडियो कैसा लगा उसके बारे में भी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। और आपने अगर हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए इस तरह के नई नई वीडियोज़ लेके आते रहता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम।